पाकिस्तान में इंटरनेट बिल्कुल स्लो हो गया और वीपीएन जो है वो तकरीबन बंद हो गए। अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि तमाम वीपीएन काम नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वो वीपीएन जो मुफ्त में काम कर रहे थे वो काम नहीं कर रहे। तो डिफरेंट डिफरेंट खबरें आ रही थी। इंटरनेट की एक्सेस बड़ी स्लो हो गई थी, यानी मेरी अपनी टीम को हमें बड़ी मुश्किल पेश आ रही थी कि इंटरनेट इस्तेमाल करने में, और एक वीडियो भी अपलोड नहीं हो पा रही थी और बड़ी दिक्कत हो रही थी। इवन ट्विटर को इस्तेमाल करने में दिक्कत हो रही थी, एक्स जिसको अब हम कहते हैं वो भी इस्तेमाल नहीं हो पा रहा था। तो ये सारी चीज़ें ना होने की वजह यह है कि हुकूमत फिर कोई तजर्बे कर रही है। हुकूमत लगातार तजर्बे करती चली जा रही है, अरबों रुपए खर्च कर रही है सिर्फ इस काम के लिए कि जनाब हमने पाकिस्तानी नौजवानों को या पाकिस्तानियों को उनकी ज़ाती राय देने से रोकना है।
अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए।
राय सिर्फ वही होगी जो टेलीविज़न पे चलेगी, जो अशराफिया की राय है, जो पाकिस्तान की अलीट चाहती है या जो रियासत चाहती है कि जनाब इस तरफ सारों को चलाओ तो उसी तरफ चलाया जाए। ना अवाम की कोई राय है, ना अवाम का कोई मैंडेट है। तो अवाम से उसका मैंडेट तो छीन लिया, अब उसकी राय छीनने की भी तैयारी की जा रही है। अब इसमें कुछ वीपीएन जो है वो काम कर रहे हैं। मैं आपको दो वीपीएन जो मेरे पास अब चल रहे हैं और ठीक काम कर रहे हैं उनके बारे में, मेरी टीम के साथ जो चल रहे हैं और वो ठीक काम कर रहे हैं वीपीएन, कोई उनमें प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको उनके नाम बता देता हूँ। एक्चुअली तो दो तीन रिकमेंडेड है, लेकिन जो दो वीपीएन अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत थोड़ा सा पे करना पड़ता है तो ये पूरे साल के लिए आपका वीपीएन चलता है। बल्कि एक वीपीएन को आप मुख्तलिफ सिस्टम्स के अंदर चार पाँच लोग मिलकर एक वीपीएन ले सकते हैं और आपस में एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं, तो उन सब का चलेगा। तो एक जो है वीपीएन वो एक्सप्रेस वीपीएन है, ये काम कर रहा है और ये ठीक काम कर रहा है बिल्कुल। एक नॉर्ड है, N O R D, N for nest, O for orange, R for rat, D for dog, Nord. और एक है जी एक्सप्रेस। ये दोनों तो बड़े अच्छे काम कर रहे हैं। और एक कोई सरफेस शार्क के नाम से भी है, अब पता नहीं इसको मैंने इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन ये दोनों वीपीएन बहुत ठीक काम कर रहे हैं, तो इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बातें जो है मौजूदा हुकूमत कहती है जी हम फोर जी से फाइव जी पे जाएंगे, ये किसी जी पे नहीं जाएंगे, ये जी हुजूरी पे ही लगे रहेंगे। सर जी सर जी सर जी, ना इनके पास फाइव जी है ना इनके पास फोर जी है, इनके पास सिर्फ सर जी है, सर जी है। जूते पॉलिश कर करके इन्होंने हुकूमत बना ली है और अब सर जी के अलावा इन्होंने कुछ दिखाई नहीं देता। अब मैं आपको एक चीज़ तो क्लियर कर दूँ, ये बहुत जल्दी ट्विटर खोलेंगे, एक्स को बहुत जल्दी पाकिस्तान में बहाल करेंगे, ये मेरी बात आप जहन में रखिएगा, इन्हें करना पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने अपना इलेक्शन अमेरिका में जीता है इसी एक्स की बुनियाद के ऊपर, यानी उसके इलेक्शन जीतने में बहुत सारे फैक्टर्स हैं, उसका डट जाना है, उसकी अदालतें भी हैं, वहाँ पे अदालतों ने नाइंसाफ़ी नहीं की जैसी पाकिस्तान में की गई इमरान खान के साथ, क्योंकि वहाँ पे काजी फ़ायज़ ईसा नहीं थे, तो वहाँ मौका मिला उसको इलेक्शन लड़ने का। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं वहाँ पे, ये एक्स का एक फैक्टर भी है। और इसके ऊपर जब रवायती मीडिया गलत तबसरे कर रहा था, परेशान कर रहा था ट्रंप को, उसकी पार्टी को, तो उन्होंने अपना पूरा जो कंपेन है वो खड़ा किया एक्स के ऊपर। इमरान खान साहब ने 2024 का 8 फरवरी का इलेक्शन किस बुनियाद पर लड़ा था? इसी एक्स के ऊपर रख के लड़ा था और कामयाबी मिली थी। अभी जो है वो इनका अगला टारगेट है कि कनाडा में जस्टिन ट्रूडो की हुकूमत अब तब्दील की जाए, और इसके लिए जो है वो गालिबन इशारा दे भी दिया है इलन मस्क ने कि वहाँ पे भी हुकूमत बहुत जल्दी तब्दील हो जाएगी, क्योंकि लोग वहाँ बड़े तंग हैं और वहाँ का मीडिया जो है वो बड़ा हीरो बना के दिखाता है ट्रूडो को। तो वहाँ भी इस तरह के प्रॉब्लम्स हैं कि जो लोकल मीडिया है वो बड़ा कंट्रोल्ड है, तो ऐसी जगह के ऊपर सोशल मीडिया क्योंकि इसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता, तो फिर इस तरह का मीडिया जो है वो जो कंट्रोल करने की जिनकी ख्वाहिश है उनको तो फिर बड़ा नापसंद होता है। अब शहबाज शरीफ साहब जो है वो इसी एक्स के ऊपर मुबारकबाद दे रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप को, और पाकिस्तान में इसको ब्लॉक किया हुआ है और वीपीएन लगा के मुबारकबाद दे रहे हैं। इंडियन मीडिया मजाक उड़ा रहा है, यूरोपियन मीडिया मजाक उड़ा रहा है, पाकिस्तानी मीडिया मजाक वो नहीं उड़ा रहा, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया उड़ा ही नहीं सकता, सोशल मीडिया उड़ा रहा है। मियाँ साहब ने अपने आप को मजाक बना के रख दिया है कि आप वज़ीर आज़म एक मुल्क के, आप ट्विटर इस्तेमाल करते हैं वीपीएन लगा के, और अब आप वीपीएन भी बैन कर रहे हैं पाकिस्तान में। बहरहाल मैंने कुछ वीपीएन बताए हैं आप लोगों को, आप उनके साथ जा सकते हैं। अब मामला यह है कि हुकूमत इसको खोलेगी, उसकी वजह यह है कि डोनाल्ड ट्रंप को जब ये एक जुमले में कोई बताएगा ना कि पाकिस्तान में फस्ताइयत है, और ये भी बताएगा कि पाकिस्तान में जो है वो आज़ादी इज़हार राय नहीं है और एक्स को बैन किया हुआ है, तो ये उसको जाके फ़ौरन हिट करेगा। तो उससे पहले पहले आप देखिएगा ये एक्स की बंदिश जो है उसको ख़त्म कर देंगे और ये इंटरनेट के ऊपर आपका ट्विटर चलना शुरू हो जाएगा थोड़े अरसे में, क्योंकि इतने तगड़े हैं नहीं। शहबाज शरीफ ने अपने मुंह से कहा था कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स, तो एक्चुअली वो अपने आप को बेगर्स समझते हैं, उन्हें लगता है कि वो मांगने वाले हैं, फ़कीर हैं, भिखारी हैं, लिहाजा उनकी कोई चॉइस नहीं हो सकती, उनको ट्विटर खोलना पड़ेगा और ऐसा लगता है कि ये फिर ट्विटर खोल देंगे। अब नाज़रीन एक और बड़ा इशू उठा हुआ है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर है। देखिए इसके ऊपर ज़रा खुल के बात कर लेते हैं। तहरीक इंसाफ अपने ही सोशल मीडिया से तंग आ गई है। तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उन्हें लगता है कि उनका सोशल मीडिया उनका बहुत ज़्यादा एहतसाब कर रहा है। देखिए इसमें कुछ जगह के ऊपर तो ऐसा होता है कि अपने अंदर ही दुश्मन ढूंढ रहे होते हैं लोग, उन लोगों की राय है, इख्तलाफ हर जगह पे होता है, कई जगह पे ओवरडू भी हो जाती हैं चीज़ें, सोशल मीडिया से भी हो जाती हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ के लिए सोशल मीडिया क्या है ये मैं आपको भी बताऊंगा इस वीलॉग में। यानी जो लोग आज सोशल मीडिया के ऊपर तनकीद कर रहे हैं ना, उन्हें आइडिया ही नहीं है कि सोशल मीडिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या है। तो मैं आपको ये बता देता हूं कि ये सोशल मीडिया कैसे मुख्तलिफ है और कैसे अलग है बाकी सोशल मीडिया से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काम कर रहा है, और तहरीक इंसाफ की क़यादत इससे खाइफ क्यों है ये भी आपको बताता हूँ। देखिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है ना, ये आम पाकिस्तानी है, इनमें बेशतर ऐसे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स भी नहीं है। ये आम पाकिस्तानी के तौर पर ठीक को ठीक और गलत को गलत कह रहे हैं और ये सिर्फ नज़रिया को फॉलो करते हैं। इनमें जो है बाशऊर नौजवानों की अक्सरियत है, ख़वातीन भी हैं, हजरात भी हैं, नौजवान लड़के लड़कियाँ हैं, तो ये बाशऊर नौजवान हैं, इन्हें कोई लालच नहीं है, ना इनको तनख्वाह के ऊपर रखा हुआ है। अब तनख्वाह के ऊपर लाखों लोगों को तो भर्ती नहीं किया जा सकता ना, ज़्यादा से ज़्यादा आप चंद सौ लोगों को भर्ती कर सकते हैं, गरीब मुल्क है, किसी पॉलिटिकल पार्टी में बस इतना पैसा होता भी नहीं है। तो बहरहाल ये लाखों लोगों को तो आप भर्ती नहीं कर सकते कि आपने भर्ती कर दिया, लालच दे दी या तनख्वाह के ऊपर इनको रख लिया। ये लोग जो भी करते हैं ना, ये अपने मुल्क के लिए अच्छा सोच कर करते हैं, इन्हें लगता है ये चीज़ ठीक है तो ये इस तरह करते हैं। इनका अपना ज़ाती कोई लालच है नहीं, यानी इनमें से किसी ने इलेक्शन नहीं लड़ना। ज़्यादातर सोशल मीडिया के ऊपर ऐसे लोग हैं, ना इन्होंने इलेक्शन लड़ना है, ना इन्हें कोई सीटें चाहिए, ना इन्हें कोई ओहदे चाहिए, ना इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई फ़ायदे लेने। ये तो सिर्फ पाकिस्तान के चक्कर में इमरान खान का साथ देते हैं। और इमरान खान का साथ ये क्यों देते हैं, इस पर गौर करें आप। ये इमरान खान का साथ देते हैं इमरान खान के मौक़िफ़ पर डट जाने की वजह से, इमरान खान के अपने करेक्टर की वजह से जो बड़ा मजबूती के साथ खड़ा हुआ है, तो ये इमरान खान के किरदार की वजह से उसको सपोर्ट करते हैं। इनमें से बेशतर तो ऐसे हैं नौजवान जो उस वक्त बिल्कुल छोटे छोटे बच्चे थे जिन्हें क्रिकेट की समझ ही नहीं थी नाइन्टी टू में, कई लोग समझते हैं कि ये क्रिकेट के फॉलोअर्स हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जिनको क्रिकेट पसंद ही नहीं है, वो क्रिकेट देखते भी नहीं है, लेकिन फिर भी इमरान खान को बहुत फॉलो करते हैं। वो लीडर समझते हैं इमरान खान को। उनके लिए इमरान खान एक लीडर है, एक क्रिकेटर नहीं है। क्योंकि बेशतर तो ऐसे हैं जिन्होंने 92 के वर्ल्ड कप के बाद आंख खोली इस दुनिया में, या उस वक्त वो दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल के थे, जिन्हें क्रिकेट का शऊर ही नहीं था। तो ये इमरान खान को क्रिकेट की वजह से नहीं, उसके करेक्टर की वजह से सपोर्ट करते हैं। और बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड किस्म के लोग हैं, ये किसी का उधार नहीं रखते, यानी इन्हें इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि ये कितना बड़ा आदमी है या कोई मिनिस्टर है या कोई बड़ा ओहदे में बैठा हुआ है, कोई गवर्नर है, कोई वजीर आजम है। इन्हें फर्क पड़ता होता तो ये एस्टेब्लिशमेंट के साथ टक्कर ले लेते, इन्हें फर्क पड़ता तो ये वजीर आजम के साथ टक्कर लेते। कभी इनके पासपोर्ट ब्लॉक होते हैं, कभी इनके घर वालों को तंग किया जाता है, कभी इन्हें उठाकर भी ले जाते हैं, कभी इनको ब्लॉक कर दिया जाता है, कभी इन्हें कोई नुकसान, कभी कोई नुकसान, लेकिन उसके बावजूद ये पीछे नहीं हटते। अगर ये बुजदिल होते और स्ट्रेट फॉरवर्ड ना होते और आपसे डर जाते तो ये बहुत पहले बाकी लोगों से डर जाते, आप इन्हें डरा नहीं पाएंगे।
नाज़रीन इकराम, ये वीडियो तो आपने देख ली और नाज़रीन आपने यकीनन अली अमीन गंडापुर का साहब का स्टेटमेंट जो है ये पहले भी सुना होगा कि वर्कर्स के बारे में उन्होंने किस तरह का बयान दिया कि जो वर्कर्स घर में बैठे हुए हैं और तनकीद तनकीद कर रहे हैं पार्टी पर, लीडरशिप पर तनकीद कर रहे हैं, वो बाढ़ में जाएं। नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या गंडापुर साहब को ऐसा स्टेटमेंट देना चाहिए था? आपने शेख वकास अकरम की जानिब से भी सुना होगा, अब गंडापुर साहब का भी ये स्टेटमेंट सामने आया है। तो नाज़रीन, वर्कर्स तनकीद करते हैं, अब इस पर जो घर में बैठकर तनकीद कर रहे हैं, अब इन्हीं वर्कर्स ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आठ फरवरी का इलेक्शन भी जितवाया। इमरान खान साहब ने इनको कीबोर्ड वॉरियर्स का लक़ब दिया हुआ था और अब गंडापुर साहब कह रहे हैं कि जी ये वर्कर्स बाढ़ में जाए, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर ही नहीं है। अब हर कोई तो जलसे में या हर कोई तो एहतजाज में शिरकत नहीं कर सकता। अब जो वर्कर्स घर बैठ कर मोबाइल के ज़रिए काम कर रहे हैं, अब उनको गंडापुर साहब ने ये किस तरह का बयान दिया, इस बारे में आप क्या राय रखते हैं? अपनी राय का इजहार कमेंट्स में कीजिए। मुझे दें इजाज़त, अगली वीडियो में आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।